दोस्तों आज के वीडियो बहुत ही special होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम लोग ये discuss करेंगे कि केवल दो दिन में हम literature के chapters को कैसे खतम कर सकते हैं और literature में 40 on 40 ला सकते हैं इसके साथ ही इस वीडियो में हम लोग ये भी discuss करेंगे कि हमारा जो 26th February को English का exam है उसके ल आस कटेंगे ये सारी बाते हम लोग discuss करने वाले हैं तो आएए शिरू करते हैं देखिए सबसे पहले हम लोग ये देखने वाले हैं कि देखिए हमारे literature में जहां तक first flight की बात है और footprint without feet की बात है टोटल कुल मिला के 28 chapters हैं अगर मैं आपको कहूं कि आए आपको पूरे 28 के 28 नहीं पढ़ने हैं और 28 के 20 नहीं पढ़ने हैं और कुछ selected chapters ही पढ़ने हैं और कुछ selected chapters को पढ़कर करके भी आप 40-un40 ला सकते हैं कैसे ला सकते हैं आएए देखते हैं देखे, सबसे पहले आप लोग जानते हैं कि हमारा लिटेशर का पहला question होता है, वो question number six होता है, literature का section C का question number six में दो option होता है, A और B, इसमें से क्यों एक करना होता है, और ये five marks का आता है, आप इतना जानते हैं, अब देखे, जो हमारा literature section का पहला question है, वो किस chapters आया है, from the diary of any frank, ये देखे, जो था, chapter number 4, जो दूसरा question आया है, ये तो देखे अपना first flight से हो गया, जो दूसरा question है, वो footprints without feet से है, right, ये देखे, ये रहा, the book that saved the earth, ये देखे, footprints without feet का, the book that saved the earth, right, यानि आपको करना तो एक ही है न, यानि एक जो है हमारे first flight का chapter number 4 है, और दूसरा footprints without feet का chapter number 9 है, लेकिन हमें करना तो एक ही है, right, ठीक है, और इस extract के लावाँ, जो हमारा question number 7 है, वो poem का है, वो poem का extract है, तो आई एक बार सारा देख लेते हैं, फिर हम लोग conclusion निकाले हैं, कि कितने, कौन-कौन से selected chapters पढ़ने है, right, क्योंक कि इसी पे based, you know, extract के लावाँ, आपका 3 marker भी आता है, 6 marker आता है, तो हम सारों को देख करके, फिर हम conclusion निकालेंगे, I assure you कि आपको सारे chapter नहीं पढ़ने पढ़ेंगे, फिर भी आप 40 marks पाएंगे, चले, आगे हम देखते हैं, तो अगली slide में हम लोग ये देखने वाले हैं, ह क्या करना है, उसमें CBC ने क्या guidance दिये, question number 6 के लिए, क्या guidance दिया है, कि one mark for each correct answer, जो भी अभी हम लोग ने पीछे देखा, extract में, अगर आपका सही होगा, तो पूरे one mark मिलेंगे, और अगर आपका अगलत होगा, तो पूरे one mark मिलेंगे, तो पूरा मिलेंगा, तो पूरा जा जाता है, दो option मिलते हैं, इसमें भी, देखिए, 7A and 7B, right, अब देखिए, यह किस chapters आया है, आमंडा, यह देखिए, हमारा poem, आमंडा, poem number 6, and यह दूसरा वाला जो और में question किसे है, the ball poem, ध्यान दिजीए, आप लोग, the ball poem, right, basically, chapter number 5 और 6 से आया है, और इसके एक सबसे आप नहीं ला सकते है, वो दिन गए, चूंकि extract को आप देखिए, question paper का pattern ऐसा बना दिया है, फिलप्स में आने लगा है, right, या इस तरह के question आएंगे, आपको chapter पे complete command develop करना ही होगा, और अब भी time है, अब भी time है, आप केवल दो दिन के अंदर पूरी literature खतम कर सकते हैं, क्यो क्यों पढ़ दा लिए, क्योंकि आपको full marks लाने है, और क्योंकि आपको सारे chapters पढ़ने ही नहीं है, मैं अभी बताऊंगा कि कौन कौन से selected chapters करने है, आप comment box में अभी comment करिए कि sir, I will go through NCRT thoroughly and I will score 40 marks, yes, अगर आप NCRT पढ़ने के लिए, आप मुझे guarantee दे सकते हो कि sir, I will read NCRT thoroughly मैं आपको guarantee दे रहा हूँ, you will get 40 on 40, आई आगे बढ़ते हैं, चलिए, next question आता है हमारा literature का question number 8, अब देखिए जो question number 8 है, इसमें हमें क्यों 4 question करने हैं, आएगा कितना 5, total 5 question आएगे 5 में से 4 करने होते हैं, और इसमें सबसे अच्छी बात है कि, इसका जो word limit है, word limit क्यों 40 to 50 word से हाँ, word limit से आदाया कि आपको word limit का ख्याल रखना, क्योंकि अगर आप word limit का ख्याल नहीं रखेंगे तो आपको उसके लिए marks खोना पड़ेगा, right, अब देखिए, five question है, देखिए, पहला question कहां से, a letter to God, पहले chapter से, दूसरा question कहां से, दूसरा question है, his first flight, आप जानते हैं, यह दूसरे वाले chapter से, उस बाद तीसरा question क्या है, इस poem से, basically जो question number eight होता है, वो हमारा first flight से आता है, first flight से आता है, आप जानते है, poem होती है, और prose होता है, right, तो prose के दो question हो गए, अब poem से कौन सा question आया है, poem साया है, how to tell wild animals, यह देखिए, chapter number four, उसका जो अगला question है, misbuild, यह दे देखिए, यह देखिए, लेकिन अब देखिए, total 5 है, लेकिन हमें करना तो क्यवाल, चार ही है, तो देखिए, यह six, यह, अभी वो trick share करते हैं कि, कौन कौन से chapter करने है, अभी एक बार पूरा totality में हम लोग, देख लेते हैं, विकाज आगे भी कुछ question है, three marker भी है, और six marker अब देखिए, question number eight को लेके, CBS ने क्या guideline issue किया है, अब देखिए, यह आप लोग पढ़ लेना, मैं क्यों यह discuss करना चारा हूँ, चलो यह भी देख लेते, award two marks for complete, अगर आप यह जो three marker question, अभी question number eight होगा, हम लोगों अभी पीछे देखा, अगर आप पूरा answer लिखेंगे, त नहीं, तीन से ज़्यादा grammar की गलती करते हो, तीन से ज़्यादा spelling की गलती करते हो, then you will lose, आधर नमबर आपके चले जाएंगे, तो तरह आप पढ़ाई दो करिये रहे हैं, बोड का एकदाम चली रहा है, spelling से भी ध्यान दे लिजिए, चले आगे बढ़ते हैं, next question हमारा question number nine, ध्यान दीजिए, अब जो question number nine है, जैसे अभी हम लोगों ने देखा, पिछला किस से था, first flight से था, ये, इसे बोलते हैं, FFWF, footprints without feet, इसमें भी देखो, तीन question है, लेकिन तीन में से केबल दो करना है, अब आईए देखते हैं, किसी chapter से है, उसी की basis हम लोग decide करेंगे, कि कौ midnight visitor, ये रहा आपका, देखें, एक पहले chapter से, एक तीसरे chapter से, लेकिन करना तो आपको दो ही है, पैटर नोट करते हैं, इसी के basis हम लोग निकालेंगे, अच्छा, दूसरी चीजिए, देख लिए, आपका half number कटेगा, अगर तीन से ज़्यादा grammar और spelling की mistake आप करेंगे, तो इस जिसका answer आपको, three marker होगे, जिसका answer आपको 40 to 50 words में लिखना है, हम लोग पहले ही डिसकत कर चुके हैं, आप question number 10, question number 10 में क्या है, six marker है, right, question number 10, six marker है, और जिसका answer आपको 102, 102, 120 words में लिखना है, यह वो answer है जिसमें अब आपको introduction भी लिखना चाहिए, body भी लिखना चाहिए, और conclusion भी लिखना चाहिए, over limit को follow करना है, अब देखे, आईए देखे, इसमें किसकी chapter से आया है, देखे, dust of snow से आया है, देखे, dust of snow, poem का पहला chapter, दूसरा, his first flight, यह देखे यह, his first flight, यह देखे, तीसरे वाले chapter से आया है, अब इसमें भी, दो में से एक करना है, अब देखे, अगला, madam writes the bus, यह देखे, आपका, यह वाला chapter रहा, madam writes the bus, chapter number 7, ठीक है, चलिए, अगला फटा-फटा-फटा हम लोग दिसकत सर्स, इसमें भी, यह जो CBC नी instruction क्या दिया ह है, content के लिए या नहीं, जो आप लिखेंगे, इसमें सबसे जरूरी बात है, कि question जो पूछ रहा है, please आप वही लिखे, कोई ऐसी बात मत लिख करके आए, जो relevant नहों, से related, question से related ही बात लिख करके आएंगे, तो 3 में से 2 तो मिल ही जाएंगे, at least 1.5 तो मिल ही जाएंगे, right, expression के दो number मिलने वाले हैं, और, यहाँ पर एक चीज़ और है, वो धका हुआ, मैं आपको दिखाता हूँ, clear करके, यह देखे, accuracy, वही, accuracy वही होगी आपकी, grammar की और spelling की, तो grammar की गलती करने ही नहीं अपने को, चलिए, तो यह, जो question number 10 होगा, अपना कहां से आएगा, first flight से आए है, उसके बाद हम लोग discuss करेंगे की कौन-कौन से chapter करने है, कौन-कौन से selective chapters करने है, अब question number 11 कहां से आया है, यह again, 102, 120 words के बीच में लिखना है, इसमें भी वही होगा अपना introduction, main body, and उसके बाद अपना conclusion देना है, right, और तीन paragraph में लिखेगा, ठीक है, चले, आप देखे, ज करना तो, देखे, एक second chapter से, एक fifth chapter से आया है, right, तो by now आप लोगों ने conclusion निकाल लिया होगा कि कितने chapters करने है, right, देखे, अब आपने देखा, एक fifth chapter है, second chapter है, अब हमें करना एक ही है, इसमें भी वही है, spelling, basic instruction है, कि भाई, spelling और grammar की mistake करेंगे, तो number करेंगे, हाना, चले आप लोगों देखे, now, it's time for the final verdict, कि भाई, after all, करने कितने chapter है, अब आप ये देखे, ध्यान से देखे, हम लोगों वही डिस्तस करने चल रहे है, total करने कितने होंगे, right, ये आगया अपना, चीक है, now it's time to know कि भाई, कितने करने है, देखे, बहुत ध्यान से देखे, आपको chapter number one स ले करके, आपको chapter number six, देखे, मैंने सुबूत के साथ, question paper के साथ, आपने देखा, कि chapter number seven के, chapter number seven, आपने देखा, कि chapter number six से पहले, पहले, equation, आपको, चोगी हर question में option है, question number, आपने देखा, कि कोई भी चाहे, चाहे अपना prose हो, चाहे अपना poem हो, चाहे अपना ये, footfields आपको, एक question मिल गया है, right, तो best advice ये रहेगी, कि आप लोग chapter number six, one से लेकर के six, चाहे आपका pros हो, चाहे आपका poem हो, चाहे आपका footprint without feet, one to six लेकर के, खूब अच्छे से तयार कर डा लिए, right, अब अगर आप total देखें, तो कि दने chapter हो रहे है, 18 chapters हो रहे है, और मैं आपको guarantee 20 के साथ बोलता ना हो, एक chapter को तयार करने में, दो घंटे से जादा नहीं लगे, क्यों, क्योंकि आप लोगों ने half yearling में तयार किया है, आपके दो-दो round of preboards में उसमें आपने तयार करिये है, तो total कितने hours लगने वाले है, 36 hours, देख लिजे, और एक दिन 24 घंटे का होता है, 24 घंटे को अगर 2 से multiply करो 48 hours, not even 2 days, लेकिन फिर भी हम माल लेते हैं, तो इस तरीके से आप कुछ selected chapters को तयार करके, केवल 2 दिन में पढ़के आप literature में 40 on 40 ला सकते हैं, दोस्तों इस तरह की वीडियो में बनाता रहता हूं, and चैनल को subscribe जरूर करिए, वीडियो को like जरूर करि आज के लिए तना ही, thank you so much